हेलो फ्रेंड्स, <clears throat> शिक्षक भर्ती संबंधित जो है एक जानकारी मैं लेकर आया हूं आप लोगों के लिए। देखिए साथियों, व्याख्याता के लिए जो है काउंसलिंग काउंसलिंग प्रक्रिया जो है स्टार्ट हो चुकी है और बहुत ही जल्द आपको शिक्षक और सहायक शिक्षक की काउंसलिंग प्रक्रिया आपको देखने को मिलेगी। तो काउंसलिंग प्रक्रिया किस तरह से करना है, ठीक है साथियों, काउंसलिंग जो प्रक्रिया है उसको किस तरह से करना है इसके बारे में डिटेल वीडियो, ठीक है, डिटेल वीडियो हमने बना दिया है और आप चैनल में जाकर देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप जो है डिस्क्रिप्शन में जाकर जो है इसको पूरा विस्तार से देख सकते हैं कि काउंसलिंग प्रक्रिया कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है साथियों। उसी तरह से देखिए शिक्षक काउंसलिंग संभावित सूची, देखिए एक अनुपात एक के अनुपात में बुलाया जा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स, एक अनुपात एक के अनुपात में बुलाया जा रहा है। तो इस आधार पर हमने एक सूची बनाई है और उसमें किस रैंक तक, किस रैंक तक के कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है, तो इस पर जो है हमने विस्तार से चर्चा किया है पूरे कैटेगरी वाइज, आपका जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी सब के लिए जो है हमने एक रैंक जो है एक अनुपात एक के रेशियो में जो है निकाला है। तो जो है आपका वो सूची आप देख सकते हैं, मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। उसी तरह से आगे देखिए, देखिए थर्ड नंबर पॉइंट क्या है, सहायक शिक्षक काउंसलिंग संभावित सूची। उसी तरह हमने सहायक शिक्षक के लिए भी संभावित सूची कि फर्स्ट जो काउंसलिंग होगा इसमें कितने कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है, फर्स्ट काउंसलिंग में कितने कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है, इस आधार पर हमने एक सूची बनाई है। तो इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां पे जाके देख सकते हैं या चैनल में जाकर भी आप देख सकते हैं। उसी तरह आगे है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। देखिए काउंसलिंग के बाद आपका क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सभी साथियों का क्या होगा, काउंसलिंग के बाद जैसे ही आपका आवंटन हो जाएगा, ठीक है साथियों, जैसे आपका शिक्षक में होता है, शिक्षक में होता है तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कहाँ बुलाया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपका टीचर में होता है, ठीक है ना साथियों, अगर आपका टीचर में होता है, टीचर में, ठीक है, टीचर में अगर आपका होता है तो आपको कहाँ बुलाया जाएगा, डीवी के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो देखिए टीचर का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है वो संभाग स्तर पर होता है। तो आप जिस संभाग में आपका आवंटन होगा, जिस संभाग में आपका आवंटन होगा उसी संभाग में जो है आपको डीवी के लिए बुलाया जाएगा।
तो हम बात कर रहे हैं टीचर के लिए, तो देखिए फ़िलहाल तो दो ही संभाग हैं, ठीक है, दो संभाग हैं, क्या क्या हैं? तो आपका है बस्तर और क्या है आपका सरगुजा। तो आपका जो संभाग मुख्यालय है वहाँ पर आपको डीवी के लिए बुलाया जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको कहाँ बुलाया जाएगा? संभाग मुख्यालय में। तो इस बात को ध्यान रखिएगा साथियों कि जो आपका डीवी है, ठीक है ना, वो कहाँ पे होगा? संभाग मुख्यालय में, टीचर के लिए। अगर उसी तरह व्याख्याता के लिए बोलेंगे तो व्याख्याता का जो है आपका, व्याख्याता का प्रदेश स्तर में होता है, तो व्याख्याता का जो है आपका रायपुर में जो है डीवी के लिए बुलाया जाएगा। तो टीचर के लिए किसमें बुलाया जाएगा? संभाग मुख्यालय में। तो दो ही संभाग हैं, बस्तर और सरगुजा संभाग। तो संभाग मुख्यालय, जैसे आपका बस्तर का संभाग मुख्यालय कहाँ है? जगदलपुर। बस्तर का बस्तर का जो संभाग मुख्यालय है साथियों वो है जगदलपुर, जगदलपुर, ठीक है। उसी तरह से सरगुजा, सरगुजा का संभाग मुख्यालय कहाँ है? तो ये है जहाँ तक अंबिकापुर। आप और देख लीजिएगा, लेकिन जो मेरे को लग रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो सरगुजा का जो संभाग मुख्यालय वो कहाँ है? अंबिकापुर। तो ये तो टीचर के लिए हो गया। उसी तरह सहायक शिक्षक की अगर बात करें, ठीक है साथियों, सहायक शिक्षक, असिस्टेंट टीचर, असिस्टेंट टीचर, अगर असिस्टेंट टीचर की बात करें तो इनका जो है डीवी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है आपका कहाँ होगा? तो इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा जिला स्तर पर। आपका जिस जिला में आवंटन होगा, जैसे किसी साथी का होता है कांकेर जिला में, कांकेर, तो जिला शिक्षा अधिकारी, ठीक है, जिला शिक्षा अधिकारी, ठीक है, जिला डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे। अगर आपका मान लीजिए कोंडागांव जिला में होता है या बस्तर जिला में होता है, तो मैं क्या बता रहा हूँ, देखिए आपका असिस्टेंट टीचर सहायक शिक्षक का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जिला शिक्षा अधिकारी करते हैं, तो जिला स्तर में आपका क्या होगा? डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो इस पर मैं पूरा विस्तार से वीडियो बना चुका हूं, आप जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, आप जो है चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर पूरा विस्तार से वीडियो बनाया साथियों, आप उसको जो है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उसको वहां पर जाकर देख सकते हो।
उसी तरह देखते हैं साथियों police verification. Police verification form जो है आपको फिल करना है। तो पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म जो है इसका भी, इस पर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ और इसका, इसको आप जो है चैनल में जाकर देख सकते हैं, या आप, या आप जो है मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से भी देख पाएंगे। तो पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म किस तरह से भरना है तो इस पर जो है पूरा डिटेल वीडियो बन चुका है, आप चैनल में जाके देख लीजिए या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगा। तो ये जानकारी मैं आप लोगों के लिए आया था साथियों कि हमारे चैनल पर हमने भर्ती से संबंधित जो भी चीज़ ज़रूरी है, ठीक है ना, तो आप लोगों के हेल्प के लिए ये सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी बना दिए हैं, ठीक है। काउंसलिंग प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप, उसी तरह से किस तरह से भरना है आपको, शिक्षक काउंसलिंग संभावित सूची ये भी हमने जारी कर दिया है, सहायक शिक्षक काउंसलिंग संभावित सूची ये भी हमने बना दिया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ये भी आपको मिल ही जाएगा, पुलिस वेरिफिकेशन किस तरह से करना है, किस तरह फॉर्म भरना है, इस, इसको भी हमने बना दिया है। आधार, आधार से रिलेटेड भी आपका वीडियो आपको मिल जाएगा, चैनल में जाके आप देख सकते हैं। तो हमने जो है पूरा एरिया जो है कवर करने का प्रयास किया है और मैं इन सब का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। ठीक है साथियों, जानकारी आपको कैसे लगी कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।